Hello everyone, welcome to my channel. आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ की गणित की वर्कशीट वर्कशीट नंबर 87 जो कि आपकी डेट 17 फरवरी की है। संख्यांकी के बारे में हम पढ़ेंगे। गणित के अध्यापक ने कक्षा नौ के विद्यार्थियों का पीरियोडिक टेस्ट लिया, 80 नंबर का था। परीक्षा में सबसे कम अंक 9 आए और सबसे ज़्यादा 79 आए। परीक्षा परिणाम का विश्लेषण करने पर अध्यापक ने बारंबारता वर्गीकृत बटन सारणी का निर्माण किया जो नीचे दिया गया है। ठीक है, यानी कि ज़ीरो से दस तक कितने बच्चों के अंक आए, एक बच्चों के। बेटा एक चीज़ और ध्यान रखना कि ये जो दस है ये यहाँ इंक्लूड नहीं होता, ये ज़ीरो से नौ रहता है और यहाँ पे उन्नीस रहेगा, बीस यहाँ पे आ जाता है क्योंकि दो बार लिखा है तो हम बाद वाले में मानते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। आंकड़ों का वर्ग अंतराल। तो बेटा वर्ग अंतराल यही होता है हमारा, जो ऊपरी वाली सीमा दी होती है उसमें से नीचे वाले को माइनस कर देते हैं, तो टेन माइनस ज़ीरो तो कितना आया दस। और हर जगह आपका वर्ग अंतराल सेम होता है, ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा। परिसर, परिसर क्या होता है, अधिकतम मान माइनस न्यूनतम नाम मान। तो आपका अधिकतम आप लिख लीजिएगा, ये हमने लास्ट वर्कशीट में भी किया है, अधिकतम मान माइनस न्यूनतम मान। ठीक है, ये आपका क्या कहलाता है, परिसर कहलाता है। आप इस फॉर्मूले को लिख लीजिएगा। तो आपका अधिकतम मान कितना था, 79, देखिए यहाँ दे रखा है, और न्यूनतम 9, तो आपका आंसर आ जाएगा 70। ठीक है, तो ये आपका इसमें आएगा आपका 10 और इसमें आएगा आपका 70। इसके बाद थर्ड देखिए, 60 से 70 अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या। साठ सत्तर, साठ से सत्तर के बीच में कितने बच्चे हैं जिनके नंबर आए, सात बच्चे हैं। ठीक है, तो इसका आंसर आपका कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। तो ये आपका सेवन आंसर हो जाएगा बी। फोर्थ क्वेश्चन क्या है, तीस से कम अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या। भाई तीस से कम देखते हैं जरा, तीस से कम, तो तीस से कम देखिए यहाँ पे ये तीस काउंट नहीं होगा, ये उनतीस होता है। ठीक है, मैंने अभी आपको बताया। तो एक दो तीन कितने बच्चों के इन सबको जोड़ो, एक और दो तीन और तीन छः, छः बच्चों के तीस से कम नंबर आए। तो आप यहाँ पे लिख देंगे छः बच्चों के कम नंबर आए। ठीक है, साठ या उससे अधिक प्रा-, अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या, साठ या साठ से ज़्यादा, तो भाई साठ या साठ से ज़्यादा यानी ये वाली लाइन ये वाली लाइन, सात और दो नौ, नौ बच्चे, इनको जब आप जोड़ोगे तो नौ बच्चों के नंबर साठ या साठ से ज़्यादा आए। तो यहाँ पे आपका डी आंसर ठीक हो जाएगा। सिक्स क्वेश्चन है आपका, फिफ्टी परसेंट से अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या। अब फिफ्टी परसेंट निकालना पड़ेगा भाई, पेपर कितने का था, अस्सी का था, अस्सी का पहले हम पचास परसेंट निकाल लेते हैं। पचास परसेंट निकालते हैं तो ये ज़ीरो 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 चालीस, यानी कि जिस बच्चे के चालीस या चालीस से ऊपर नंबर आए होंगे वही तो पचास परसेंट हुआ चालीस, तो चालीस से ऊपर कितने बच्चों के नंबर आए वो देख लेते हैं।
ये तो काउंट नहीं होगा। चालीस में यहाँ से देखिए ये सारे चालीस और चालीस से ऊपर हैं, तो पंद्रह जमा दस जमा सात जमा दो, तो जब आप इन सबको जोड़ेंगे तो आपका आएगा थर्टी फोर, यानी कि चौंतीस बच्चे ऐसे हैं जो पचास परसेंट यानी कि चालीस से ज़्यादा नंबर लेकर आए। तो इसमें आपका आंसर क्या हो जाएगा, चौंतीस आपका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you.